हेलो फ्रेंड्स, Vardhan Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश जूनियर शिक्षक भर्ती से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर के बारे में बात करेंगे तथा इसके अलावा जो 17 अप्रैल को आपकी परीक्षा होने वाली थी उससे संबंधित भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, उसको हम लोग आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा जो लोग चैनल पर पहले से ही हैं, हमारे चैनल पर हैं, उन लोगों के लिए एक बात है कि जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए मैंने कहा था कि 1000 क्वेश्चन आपको पेपर से पहले करा दूंगा, उसके बारे में वीडियो के लास्ट में हम लोग बात थोड़ी सी बोल बता देंगे, तो उसको भी आप लोग सुन लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर सूचना बता देते हैं क्या है, क्योंकि कुछ लोग सिर्फ सूचना के लिए ही आए होंगे, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या क्या चीज़ें यहाँ पे हैं। सबसे पहले देखिए, ये देखिए आपकी ये परीक्षा है। आयोग के विज्ञापन संख्या के अंतर्गत उत्तर प्रदेश राजकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर पद हेतु आयोग द्वारा पूर्व में जारी विज्ञप्ति संख्या, ठीक है। असिस्टेंट प्रोफेसर की जो भर्ती आपकी थी <clears throat> उसकी उसकी परीक्षा की जो तिथि थी वो थी 17 अप्रैल 2021, ठीक है। इसके संबंध में अभ्यर्थियों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उक्त स्क्रीनिंग परीक्षा पंचायत चुनाव के दृष्टिगत स्थगित की जाती है। उक्त स्क्रीनिंग परीक्षा की अगली तिथि की सूचना विज्ञप्ति के माध्यम से यथा समय प्रदान की जाएगी। तो जो सत्रह मार्च को, सत्रह अप्रैल को जो आपकी परीक्षा होने वाली थी वो आपकी यहाँ पर जो कारण दिया है वो दिया है पंचायत चुनाव, ठीक है। कोरोना का नहीं दिया, जबकि कोरोना अपने चरम पर है एक तरीके से, 90 से 1 लाख के बीच में डेली, नब्बे हज़ार से लेके 1 लाख के बीच में डेली मतलब कोरोना की संख्या बढ़ रही है, ठीक है। <clears throat> लेकिन यहाँ पर जो इसका कारण दिया गया है 17 अप्रैल की जो परीक्षा ना कराने का, वो है पंचायत चुनाव, ठीक, पंचायत चुनाव की वजह से। और आप लोग लगातार देख रहे हैं कि बोर्ड परीक्षा का भी शेड्यूल आगे बढ़ा दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर जो पं-, जो आपकी ये परीक्षा है आपकी राज असिस्टेंट प्रोफेसर पद के लिए, ये तो 17 ही अप्रैल को थी, और जबकि जूनियर शिक्षक भर्ती की जो परीक्षा है उसके लिए भी अभी बात करेंगे, वो आपकी 18 अप्रैल को थी, 18 अप्रैल को है, अभी तक यही कहा गया है <clears throat> कि 18 अप्रैल को परीक्षा। अब देखिए इसकी भी तैयारियां आयोग कर रहा था 17 अप्रैल वाली परीक्षा के, लेकिन बस एक दिन ऐसा लगा और यहाँ पर देखिए आपके सामने यहाँ नोटिफिके-, नोटिफिकेशन दे दिया गया है कि नोटिस दे दी गई है कि ये परीक्षा स्थगित कर दी गई है, ठीक है। अब आगे देखिए, जो आपकी 18 तारीख को परीक्षा है उसके लिए आयोग ने कहा है, पीएनपी ने कहा है कि जो परीक्षा है उसका जो एडमिट कार्ड है वो 9 तारीख को आपका आ जाएगा, ठीक है। अगर आपका 9 तारीख को आपका एडमिट कार्ड नहीं आता है, 9 से 10 तक आपका एडमिट कार्ड नहीं आता है, तो ये मान के चलिए कि आपकी परीक्षा स्थगित होने के चांस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे भी देखिए 17 तारीख की परीक्षा थी, इसकी भी तैयारियाँ हो रही थी, लेकिन बस एक नोटिस आई और बात यहाँ पे क्लोज हो गई। तो जितनी भी परीक्षा है, अब यहाँ पे देखिए एक और बात है, शिक्षक भर्ती परीक्षा टालने के लिए भेजा पत्र, ठीक है। एडेड जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापक व प्रधान अध्यापक की भर्ती के लिए देखिए जो लोग, जो लोग ऐसे लोग थे, जो लोग मतलब पहले से ही अध्यापक पद पर थे और प्रधानाध्यापक पद के लिए उन्होंने फॉर्म फिल कर किया था, तो उनकी ड्यूटी यहाँ पे लगा दी गई है, उनकी ड्यूटी लगा दी गई है। और उन लोगों ने यहाँ पे राज्य निर्वाचन आयोग को एक पत्र लिखा है, पत्र भी लिखा है और ईमेल भी किया है कि सर या तो उनकी ड्यूटी कार्य से मुक्त उनको कर दिया जाए या तो, अ, या तो मतलब परीक्षा को आगे बढ़ा दिया जाए। तो ये, ये चीज़ें यहाँ पर हैं। ऐसी स्थिति में मुझे ये लग रहा है कि जो जूनियर की वैकेंसी है उसके ऊपर देखिए क्या होता है कि शायद मुझे लग रहा है कि अगर, अगर आपका देखिए एडमिट कार्ड अगर 9 तारीख को आ गया, क्योंकि पीएनपी तो ये कह रहा है कि लगातार वो तैयारियां करा रहा है, ठीक है। अगर बाई चांस <clears throat> बाई चांस अगर आपका 9 तारीख को नहीं आता है तो ये मान के चलिए कि आपकी जो परीक्षा तिथि है वो बढ़ सकती है, ठीक है। इसमें कोई हताश होने वाली बात नहीं है, क्योंकि ये ना आपके, आपके मतलब बस में है ना मेरे बस में है, ठीक है। तो ये चीज़ हो सकती है। और दूसरी चीज़, अब देखिए ये सूचना हमारी समाप्त हुई है। अब जो लोग हमारे चैनल पे पहले से ही हैं, जो लोग मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और वन लाइनर क्वेश्चन मैंने पूछा था किस टाइप के क्वेश्चन आपको चाहिए, 1000 करीब मैंने कहा था करवा दूंगा मैं पेपर से पहले, ठीक है। हम लोग मान के चलेंगे कि 18 अप्रैल को ही हमारी परीक्षा होगी, 18 अप्रैल को ही हमारी परीक्षा होगी, क्योंकि अभी तक तो कोई ऐसी बात नहीं है, तो तैयारी अपनी इसी तरीके से रखिए, ठीक। 18 अप्रैल को होगी उस तरीके से। तो काफ़ी लोगों ने वन लाइनर के लिए कहा था, कुछ लोगों ने कहा था कि मल्टीपल चॉइस के लिए, क्योंकि मुझे भी वन लाइनर में ईजी लग रहा था, लेकिन मैंने वन लाइनर जो क्वेश्चन देखे उसमें ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं इसको पढ़ा भी दूंगा तो आपको अभी याद रहेगा, लेकिन पता चला कि एक दिन बाद वो सब गायब हो गया, ठीक है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं उसमें कुछ चीज़ें थोड़ी सी डिस्कस होती हैं, डिस्कस होने में चीज़ें याद रहती हैं, उसमें मुझे मेहनत ज़्यादा पड़ी है, लेकिन मैं <clears throat> मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही कराऊंगा। और फिर अगर लास्ट में पेपर के एक दो दिन पहले अगर तब तक मैं हज़ार बारह सौ क्वेश्चन आपको करवा दूंगा मल्टीपल चॉइस और साइंस के, ठीक है। और अगर उस तब उसके बाद अगर मेरे पास टाइम बचा, एक दो दिन का जो टाइम बचेगा उसमें अगर कोई चीज़ बची हुई होगी तो उसको वन लाइनर करा देंगे, ठीक है। तो दोस्तों बस इतनी ही इंपॉर्टेंट जानकारी थी, और ठीक है, उम्मीद है आप लोगों को ये जानकारी आप लोगों के लिए बहुत उपयोगी होगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।